पिछले वीडियो में हम Tinkercad में सर्किट्स बना रहे थे और मैं आपको बता रहा था कि टिंकरिंग का स्पिरिट, एक क्यूरियोसिटी होना और एक ट्रायल एंड एरर और हैंड्स ऑन लर्निंग की अप्रोच रखना जो है वो इलेक्ट्रॉनिक्स सीखने में बहुत काम आता है। तो इसी टिंकरिंग स्पिरिट को देखते हुए हम Tinkercad में और सर्किट्स बनाना सीखते हैं। अब मैं यहाँ पर एक कॉइन सेल या बटन सेल आपने देखी होगी जो कैलकुलेटर्स वगैरह में लगती है, वो ला रहा हूँ तीन वोल्ट की, और उसके बाद मैं एक एलईडी ला रहा हूँ। और अब मैं इस एलईडी को जोड़ता हूँ तो मैं इस पॉजिटिव टर्मिनल से मैं जो एलईडी में ये एनोड टर्मिनल है इससे जोड़ रहा हूँ, और उसके बाद मैं नेगेटिव टर्मिनल जो है उसको कैथोड से जोड़ रहा हूँ और मैं फिर स्टार्ट सिमुलेशन करता हूँ तो मेरी जो एलईडी है वो लाइट अप कर रही है। वो एक स्लाइट एरर मैसेज दे रही है कि जो इसमें करंट है वो ज़्यादा है तो ये एलईडी बहुत चलेगी नहीं, ये जल इसकी लाइफ कम हो जाएगी, ये फूक जाएगी। पर अभी मैं जो बात समझा रहा हूँ वो ये है कि आप सिमुलेशंस में एक्सपेरिमेंट कर सकते हो। तो अभी मैंने इस तरीके से जोड़ा, अब अगर मैं इसको उल्टा करता हूँ तो मैं यहाँ से ये अभी जो था मैं बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से एलईडी के एनोड टर्मिनल पर वायर डाल रहा था, तो मैं इसको डिलीट करके अब क्या कर रहा हूँ कि जो पॉजिटिव साइड है, मैं पॉजिटिव साइड से बैटरी की पॉजिटिव साइड से वायर लेकर इसको नेगेटिव में जोड़ रहा हूँ और नेगेटिव साइड से वायर लेकर इसको मैं पॉजिटिव साइड पे एनोड जो है उस पे जोड़ रहा हूँ। और फिर अगर मैं सिमुलेशन चलाता हूँ तब मेरी एलईडी ग्लो नहीं करती। एलईडी ग्लो इसलिए नहीं कर रही है क्योंकि एलईडी में बल्ब में फ़र्क नहीं पड़ता कि हम बैटरी के पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल से हम बल्ब का कौन सा टर्मिनल जोड़ रहे हैं, पर एलईडी में हमारे को इस बात का ध्यान रखना पड़ता है कि हम एलईडी के पॉजिटिव यानी एनोड टर्मिनल को हम बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ते हैं और कैथोड यानी नेगेटिव साइड को हम बैटरी की नेगेटिव साइड से जोड़ते हैं। और फिर जब हम सिमुलेशन प्ले कर रहे हैं तो हमारी एलईडी ग्लो कर रही है। तो कहने का मतलब है कि ये आप में एक जो टिंकरिंग का स्पिरिट है वो एक क्यूरियोसिटी और एक वंडर का स्पिरिट होना चाहिए कि आप अगर कुछ चीज़ अदला बदली करते हो तो क्या होगा। ये जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट स्पिरिट है और सिमुलेशंस का फ़ायदा ये है कि इसमें कोई रिस्क नहीं है। ऐसा नहीं होगा कि ये शॉर्ट सर्किट हो जाएगा या आग लग जाएगी या कुछ। अगर शॉर्ट सर्किट वो दिखाएगा भी तो वो यहाँ पर केवल एज ए सिमुलेशन दिखाएगा। इसी तरीके से मैं अब एक थर्ड circuit बना रहा हूँ।
जिसमें मैं फिर से एक एनर्जी का सोर्स लेके आ रहा हूँ। तो मैं इस बार ये 1.5 वोल्ट सेल लेकर आ रहा हूँ और उसके अलावा मैं एक मोटर लेकर आ रहा हूँ। तो मैं एक डीसी मोटर ला रहा हूँ और अब मैं इसकी पॉजिटिव साइड, बैटरी की पॉजिटिव साइड को मोटर, डीसी मोटर की पॉजिटिव साइड पे कनेक्ट कर रहा हूँ और नेगेटिव साइड को नेगेटिव साइड से कनेक्ट कर रहा हूँ और मैं सिमुलेशन रन करता हूँ। तो ये मेरे को दिखा रहा है कि जो मेरी मोटर है वो मूव करनी शुरू हो गई है और वो 2974 रेवोल्यूशंस पर मिनट आरपीएम इस स्पीड पे मूव कर रही है। अब जो हमारा टिंकरिंग स्पिरिट है, क्यूरियोसिटी का स्पिरिट है, हम ये कह रहे हैं कि अभी तो हमने पॉजिटिव को पॉजिटिव से और नेगेटिव को नेगेटिव से जोड़ा था। अब हम सिमुलेशन रोक कर हम ये उल्टा करते हैं कि हम नेगेटिव साइड जो है, हम नेगेटिव साइड को पॉजिटिव साइड से जोड़ रहे हैं, बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल को मोटर की पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ रहे हैं और बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल को मोटर के नेगेटिव टर्मिनल से जोड़ रहे हैं। तो हमने देखा कि एलईडी में अगर ये फ्लिप करो, प्लस माइनस पोलैरिटी को फ्लिप करो, तो एलईडी काम नहीं करती। आपको क्या लगता है इस डीसी मोटर में जब हम पोलैरिटी फ्लिप कर रहे हैं तो क्या होगा? क्या ये मोटर चलेगी या नहीं चलेगी? तो हम इसको ट्राई करके देख सकते हैं। हमने पोलैरिटी फ्लिप करी है, हम अब फिर से स्टार्ट सिमुलेशन कर रहे हैं। तो अब जो है हमारी मोटर पहले जो थी, अगर आपको याद है, तो वो एंटी क्लॉकवाइज चल रही थी, अब वो क्लॉकवाइज चल रही है। तो अभी यहाँ पे वैल्यू जो है वो नेगेटिव हो गई है, नेगेटिव 2974 आरपीएम। तो ये जो इस तरीके का स्पिरिट है कि हम एक circuit में अलग-अलग चीज़ों को ट्राई करके समझने की कोशिश करते हैं, ये हमारे को इलेक्ट्रॉनिक्स में टिंकरिंग स्पिरिट डेवलप करने में बहुत इंपॉर्टेंट रहती है। तो अब नेक्स्ट चीज़ हम क्या सोचते हैं यहाँ पर कि हमें पता है कि अगर हम पोलैरिटी को फ्लिप करते हैं तो हमारी जो मोटर है वो क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज चलती है। तो अब इमेजिन करो कि आप एक कार बना रहे थे डीसी मोटर लगाकर और आप चाहते थे कि आप, आपकी कार जो है वो forward और reverse हो, और forward और reverse जाने के लिए इंस्टेड ऑफ कि आप तार निकाल के फ्लिप करो, आप चाहते थे कि अगर मैं switches इस्तेमाल करूँ और switches के थ्रू अपनी कार की forward, reverse या स्टॉप मैं switches से कर पाऊँ, तो उसका क्या circuit बनेगा? आप वीडियो पॉज करके सोचो, उसके बाद मैं आपको सोल्यूशन दिखाता हूँ। तो ऐसा करने के लिए मैं ये वायर्स हटा रहा हूँ यहाँ से और उसके बाद मैं यहाँ जाकर स्विच ढूंढ रहा हूँ और मैं दो स्लाइड switches जो हैं वो लेकर आ रहा हूँ। तो मैं ये स्लाइड स्विच, मैं दो स्लाइड स्विच ला रहा हूँ।
ये स्विच, ये जो switches हैं इसमें टर्मिनल वन है, टर्मिनल टू है और बीच का कॉमन जो कहलाता है वो है। तो मैं इनको दोनों switches को ऐसे ऐसे डाल रहा हूँ कि पहले स्विच से नेगेटिव जो ये बीच का टर्मिनल था इसको मैं नेगेटिव से कनेक्ट कर रहा हूँ और दूसरे स्विच का भी जो कॉमन है उसको मैं बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ रहा हूँ। और इसके बाद मैं टर्मिनल पहले स्विच के टर्मिनल टू को मैं जोड़ रहा हूँ नेगेटिव साइड से, मोटर की नेगेटिव साइड से, और टर्मिनल वन, दूसरे स्विच के टर्मिनल वन को मैं मोटर के पॉजिटिव साइड से जोड़ रहा हूँ। तो अब हमारे पास ये एक circuit बना है और हम सिमुलेशन में ट्राई करके देख सकते हैं। तो अगर मैं इस स्विच को स्लाइड करता हूँ सच that अब ये circuit जो है ये यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो शुरू हुआ, ये circuit, ये स्विच ऑन था, इसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स गए, उन्होंने मोटर पर काम किया, यानी कि मोटर जो है वो हमारी एंटी क्लॉकवाइज चलनी शुरू हो गई क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से बाहर आए और ये circuit कंप्लीट था। अब अगर मैं इनमें से किसी भी स्विच को ऑफ करता हूँ तो ये कनेक्शन यहाँ पे टूट गया है, इलेक्ट्रॉन्स का जो प्रवाह था वो रुक गया है इस circuit में, इसलिए ये मोटर रुक गई है। मैं इसको ऑन करता हूँ, इस वाले को ऑफ करता हूँ, तब भी यही होगा। अब जो मेरा सवाल था वो ये था कि क्या हम switches यूज़ करके एक circuit बना सकते हैं सच that हम switches को ऑन ऑफ करने से ही इस मोटर की डायरेक्शन बदल सकते हैं। तो वो बहुत आसान है। इसके बाद अगर मैं बेसिकली मैं ये प्लस माइनस की पोलैरिटी फ्लिप करना चाहता हूँ तो ये करना बहुत सिंपल है। मैं जो मेरे स्विच में एम्प्टी स्लॉट्स हैं मैं वहाँ से वायर खींच रहा हूँ और इसका मैं कलर बदल कर ये इस तरीके से दिखा रहा हूँ कि मैंने ये कनेक्ट कर दिया और लाइकवाइज दूसरा भी ऐसे कनेक्ट कर दिया। तो यहाँ पे हमने करा क्या है कि ये जो नेगेटिव साइड से आ रहा था बैटरी के सॉरी मोटर के नेगेटिव साइड से जो आ रहा था उसको हमने फ्लिप कर दिया है कि पहले नेगेटिव साइड इस तरफ जा रही थी स्विच के, अब वो दूसरे स्विच पे जा रही है और पॉजिटिव साइड भी इसी तरीके से हमने फ्लिप कर दी है। अब अगर हम इसको सिमुलेशन को ट्राई करते हैं तब अगर मैं दोनों switches को ऊपर कर देता हूँ तो मेरी मोटर जो है वो पहले की तरह एंटी क्लॉकवाइज चल रही है। फिर मैं अगर एक स्विच को दूसरी दूसरी तरफ स्लाइड करता हूँ तो वो रुक जाता है क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन्स का प्रवाह जो है वो रुक गया है। फिर मैं अगर दूसरे स्विच को भी स्लाइड करता हूँ तो मेरी मोटर जो है वो क्लॉकवाइज चलनी शुरू हो गई है। तो केवल switches को यूज़ करते हुए हम अपनी मोटर को क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज चला सकते हैं। तो अब अगर आप थोड़ी अपनी इमेजिनेशन यूज़ करो इस सिंपल से circuit के साथ कि अगर इस circuit में मेरे पास एक और मोटर होती, मैं एक और डीसी मोटर यहाँ पे लेकर आ रहा हूँ और इस मोटर को।
मेरे दोनों switches में जो ये टर्मिनल खाली पड़े हैं इनसे जोड़ रहा हूँ। इस तरीके से मैंने सेकेंड मोटर इसमें ऐड कर दी है। अब मैं अगर स्टार्ट सिमुलेशन करता हूँ तो ये जो मेरे दोनों व्हील्स हैं ये दोनों अभी क्लॉकवाइज मूव कर रहे हैं, और अगर मैं ये switches को पलट देता हूँ तो ये एंटी क्लॉकवाइज मूव करना शुरू कर देते हैं। तो आप इमेजिन कर सकते हो कि अगर आप एक toy car बनाना चाहते हो जो कि आप चाहते हो कि forward जाए, reverse जाए और स्टॉप कर पाओ आप उस कार को, तब आप ये सिंपल सा एक switches का circuit बनाकर ऐसी कार बना सकते हो। तो यहाँ पर अगर मैं एक स्विच रोकता हूँ तो ये रुक जाती है, और मैं दोनों switches की की डायरेक्शन बदल देता हूँ तो ये अभी मेरी गाड़ी जो है ये क्लॉकवाइज जा रही है, और मैं दूसरी तरफ अगर switches कर देता हूँ तो वो एंटी क्लॉकवाइज जा रही है, यानी एक तरीके से वो forward जा रही है, एक तरीके से reverse जा रही है। ऑफ कोर्स अगर आप ऐसी कार बनाना चाहते हो तो आपको ये डीसी मोटर नहीं यूज़ करनी चाहिए, आपको ये जो हॉबी मोटर्स कहलाती हैं ये यूज़ करनी चाहिए। इसके अंदर यही डीसी मोटर लगी हुई है, पर उसके अलावा यहाँ पे गियर्स लगे हुए हैं। तो जब गियर्स लगेंगे एक मोटर में तो उसमें जो पावर है उसकी वो बढ़ जाती है, उसकी लोड कैरिंग कैपेसिटी बढ़ जाती है। इस मोटर में अगर आप पहिया लगाओगे तो वो ज़्यादा भार नहीं उठा पाएगी आपकी गाड़ी, पर अगर आप इस किस्म की गियर्ड मोटर में लगाओगे तब वो भार उठा पाएगी। तो यहाँ पर हम Tinkercad में सर्किट्स की सिमुलेशंस ट्राई कर कर हम इस किस्म की गाड़ी बना सकते हैं जो forward जाए, reverse जाए। ऑफ कोर्स इसी गाड़ी में अगर हम यहाँ पर कहते कि दो एलईडी भी हम इस कार में लगाना चाहते थे तो हम दो एलईडी लगा देते और उसको भी अपने circuit से जोड़ते या एक नया circuit बना लेते और switches ऐड करके, तो हमारे पास गाड़ी में फॉर एग्जांपल हेडलाइट्स भी आ जाती हैं। तो इस किस्म के आप अपनी इमेजिनेशन यूज़ करके ये बना सकते हो, क्योंकि अभी ये circuit में ये समझ में आता है कि ये गाड़ी काम करेगी। फिर इस गाड़ी को फिजिकली बनाना एक और बात है जिसके लिए आपको कंपोनेंट्स वगैरह चाहिए। और अगर आपको ये चीज़ इंटरेस्टिंग लगती है, आप ऐसी, ऐसे प्रोजेक्ट बनाना चाहते हो, तो मैं रिकमेंड करूँगा कि अगर आप खान अकेडमी में जाते हो और खान अकेडमी में होम मेड रोबोट्स ये सर्च करते हो तो आपको यहाँ पर तीन चार अलग-अलग किस्म के इसी किस्म के सिंपल कंपोनेंट्स को यूज़ करते हुए एक गाड़ी बना सकते हो। जैसे मैं आपको एक दो दिखा रहा हूँ कि यहाँ पर एक ये गाड़ी है जो इन्होंने बनाई है, सेम जो जिस किस्म का कॉन्सेप्ट हमने यूज़ किया वही यूज़ करके कि यहाँ पे इनके पास मोटर्स हैं दो, और इसको इन्होंने इसमें इन्होंने और चीज़ें भी ऐड करी हुई हैं, बट ये बेसिकली कॉन्सेप्ट वही था जो हम बना रहे थे कि दो switches हैं और आप इस गाड़ी को forward reverse कर, कर सकते हो। इन्होंने और switches ऐड किए हैं ताकि वो अगर गाड़ी कहीं से टकराएगी तो वो अपने आप उसकी डायरेक्शन बदल जाएगी। इसी तरीके से अगर आप इसमें और नीचे जाके और देखोगे तो आप जो फाइनली गाड़ी बनाओगे यहाँ पर वो इस किस्म की बनेगी।
He faces improve the speed at which he moves.
तो आई होप जो हमने पिछले वीडियो में बेसिक बात समझी थी कि वोल्टेज क्या होती है, वोल्टेज होती है पोटेंशियल डिफरेंस, और करंट क्या होता है, वो फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है। और हम ये बेसिक कॉन्सेप्ट को यूज़ करते हुए हम इस किस्म के Tinkercad में हम डिफरेंट सर्किट्स अपने हिसाब से बना सकते हैं। For example as a challenge आपने जो स्टेयरकेस लाइटिंग अगर देखी है, यानी कि एक बल्ब जो कि दो तरफ से ऑन ऑफ हो सकता है, स्टेयरकेस के नीचे से भी ऊपर से भी, आप चाहो तो एज अ चैलेंज इस किस्म का circuit खुद बना के देख सकते हो। और चाहो तो उसके बाद फिर आप खान अकेडमी में यहाँ ये होममेड रोबोट्स की वीडियोस देखते हुए आप खुद से गाड़ी बनाने की कोशिश भी कर सकते हो।